तो गाइस सुभाई के बजह 10 और हो चुके है रेडी महाकाल जी के दसन के लिए और सबसे पहले भाई जिस गेस्टाउस में हम लोग रुके हैं उसका में एक च्छाटा सा रूम तूर देदू यह परीगेस्टाउस के नाम से है और जिस रूम में हम रुके हैं वो कुछ इस नहीं थे इसलिए हम दो लोगों को चार बेंड वाला इन्होंने यह गैस्टाउस रूम दे दिया है और यह खिड़की और खिड़की से बाहर की नजारी कुछ इस प्रैस से मार्केट है यह उजहन की वैसे फिलाल हमें इस इस खिड़की से काम नहीं है क्योंकि हम यहां से बात करें इसके प्राइस की तो यह एक रिलिजिस प्लेस हमेशा ऐसे प्लेस पर हमेशा प्राइस ज्यादा बताए जाता है लेकिन डिपैंड करता है कि आपकी बार्गिन का यह तो इसका जो रूप उनर था उसने वह बताया थे एट हड़ेट रूपीज शाम तक के लिए लेकिन बार्गिनिंग की और 500 रुपे में यह हमने फिक्स कर लिया चलो अब चलते हैं भाई जादा टाइम नहीं है भाई यह दूर से आते हैं यह कुछ ऐसा इंटियर है बाहर से मैं दिखा दूँ पार से कुछ ऐसा दिखता है परी गेस्ट आउट ज्यादा बड़ा नहीं है छोटा सा ही है तो दोस्तों निकल चुके हैं भाई 12 जोतिलिंग में से एक महारकाल जी के दर्शन करने के लिए और यह जो जोतिलिंग ना भाई यह एकलोता ऐसा जोतिलिंग में 12 जोतिलिंग मे जो की दक्षिण मुखी है और स्वयम्भू है स्वयम्भू का मतलब ही है कि यह खुद से स्तापित है किसी ने इसको स्तापित नहीं किया है यह चोटा सा चौक ता जिसकी मैंने थोड़ी पेल आपको बताये था और लेफ्ट साइड यानि की इस साइड में मंदिल का रास्त प्रशाद ले लिया है यह फूल है और यह सब मुझे लगता है कि अंदर जाता होगा अंदर ने यह घर के लिए ही होगा और माते पर लगवा लिया माका लिए चन्दन लगवा लिया आप चलते हैं दर्शन के लिए यहां पर जूते उतार हो और उसके बाद में एक रास्ता यह है यहीं रास्ता है अंदर जाने के लिए वैसे यह भाई जूते दे दिये इसका टोगन दोगा आप अच्छा इसमें रख दूँ यह फ्री सर्विस है यह फ्री सर्विस है भाई यह और यह टोगन कुछ इस तरह से है यह फ्रेंट्स मंदर का में गेट इस साइड में है जो दाइसों रुपे की बी आईपी एंट्री वाली टिकेट हो और यह हो काउंटर जहां से बसमारती के लिए रेश्टेशन होता है लेकिन अभी यह साइड बंद है और यह बसमारती का जो है प्रोसेस है वो यह है कि अभी आप रेश्टेशन कराईए और कल सुबह चार बजे के आज-पास ही आपका नमपर आएगा मतलब अच्छी घासी भीड होती है और और अच्छी और सुबह तक सुबह तक यार बिल्कुल भी गर्मी नहीं थी लेकिन अभी में गर्मी को जो हाल बताओं वो इतना बुरा है कि नंगे पैर चल पाना ना बहुत जारा प्रॉलम हो रही है और यह एक्जिट गेट है जब आप दरसन करके इस तरह से आएंगे ग सामने है महाकाल कोरिडोर यह रास्ता जाता है मंदिर के लिए यह है मंदिर का प्रवेश मार गयानी में गेट इस तरह से घुंते हुए इधर आना है में महाकाल दोस्तों सुबह के बज़े साड़े ग्यार है और हम लोगे दर्सन हो गया यार मैं दिखा देता हूं यह है मंदिर का में गेट और इसी से एंट्री लेनी है इसकी लाइन जो है वहां से शुरू होती है काफी लंग बाहल है दस मिनिट की लाइन होती है उसके बार म जो जो चेंज आए हैं मतलब कि अभी से दो या तीन दिन पहले तो फोन अलाव था यानि कि आप वीडियो बना सकते हो अंदर पोटो ले सकते हो लेकिन आज है 11 अप्रेल और अब बिल्कुल भी आप फोन अलाव नहीं है बिल्कुल भी फोन अंदर नहीं ले जा सकते हो इस सब्सक्राइब होती है और अगर आपकी जैसे फोन मिलता है तो आपको बापस फिर स्टार्टिंग से फोन समिट करके पर आना पड़ता है यहीं सामने ही लोकर है ती आपने लोकर हैमार मिलेगा नहीं कि अन्दर कोई वीडियो ना ही फोटोग्राफी अलाव है और हां बात करता है कि साइध भीड़ होगी और जिस वह से मुझे वह वाला जो पास है यहां पर जो है दर्सन दो तरह से होते हैं एक तो नॉर्मली और दूसरा है भी आई पी पास की जो वैलू है जो प्राइस है वह है दो सो पचास रुपे रिकमेंड करूंगा अगर मंदिर के अंदर भीड नहीं है बिल्कुल भी तो आप वह पास मत लो क्योंकि उस पास को लेने का कोई फायदा नहीं है बेकार में 250 रुपे आप खर्च करूंगे बस फर्क इतना है कि अगर आप नॉर्मल लाइन से आ रहे हो तो आपको बस दस मिनट करना पड़ेगा और आप पास लेकर आ मंदिर की सुंदरता को देखते हुए आप आराम से टहलते हुए और महाकाल के लगाते हुए दसन करना अभी मैं मंदिर के बाहर ही हूं और रिसेंटली ज्यादा टाइम नहीं हुआ है महाकाल को बने हुए जब शाम होती है तो कितना अच्छा यहां सारी लाइटिंग होती है और उदर भी काफी अच्छी मूर्तियां हैं बड़ी बड़ी जो है भगवान की मूर्तियां है अब जो है अब लगए महाकाल जी के बहुत अच्छे से दर्षन हुए और दर्षन हुए बंदिर के बाहर ही है आप लगी है भाई बहुत तैंसहों बढ़ने के रेश्टरेंट के आप और कोई चार्व तरफ अगर देके तो रेया किया थे कि अपनद स्वीट और एक हीरा सिवार रेश्टरेंट यह है एक स्रीजी रेस्टोरेंट सामने एक हो रहा बताए कि वह फूट व्लोगर वाला पूरा जो पर्ज निभाएगा जरा बताए कि टेश करके बताए है सर्दाल क्या दिए तो भाई साथ तक नंबोल दिया तार ठीक है अब से निये खाना खाते हैं खाना खाने के बाद फिर से बात करते हैं अभी तो हमें और भी जडिया गूपने जाना कि संदीवनी आश्रम हो गया बरतरी गुफा हो गया खाना हमारा हो गया पेट भर गया महाकाल जी के दरसन हो आप बार आई है जो महाकाल जी उझेयन में जो आज पास में जो मंदिर है जैसे की काल भेरब हो गया चैनल करने के लिए जा रहे हैं वैजर सबसे जो आशन तरीका ता वह था भई या वाइक रेंट करना लेकिन आज साम को भी हमको नाम देख और तो वह तो वह सारे मंदिर यह भाईया वह लिया है वह लिया तूर तो डिए जहां से इंदवर के लिए हमको इंद विया आपा नाम क्या है बंकिना इनाम है वाहि का नाम है वह उटे वाले वह नाम है यह यह इविध जो है मैं इसको यही पर रेंड करता हूं